नमस्कार साथियों, एक कई बच्चे मैसेज कर रहे हैं मुझे कि सर क्या पीजीटी में आप B.Ed जरूरी है या नहीं जरूरी है। तो जो KVS की वैकेंसी आई है, पीजीटी का मैंने सिलेबस बनाया हुआ है, जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं। देखो यहाँ पे साफ लिखा गया है, ये कोर्स आप देखो पीजीटी का है, लिखा हुआ है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पीजीटी का है, ऊपर लिखा है ना, ये पीजीटी, पीजीटी लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है नहीं लिखा हुआ है, ये ये पोस्ट ग्रेजुएट यानी पीजीटी का है। इसमें बारह नंबर तक है, एक दो तीन चार बारह, दूसरे नंबर पे हिंदी है। तो इसमें नीचे इन्होंने पहले क्या दिया है, ए सीरियल नंबर देखो आप क्या देखोगे, सीरियल नंबर, यानी यहां पे देखो टू ईयर, यहां पे क्या दिए गए, चालीस साल एज होनी चाहिए और two years integrated post graduate आपका जो एमएससी वाला है ये होना चाहिए, या मास्टर डिग्री। नीचे दिया गया दूसरा एमएससी वाला अलग है, और जो हिंदी से देना चाहते हैं वो यहां पे देखें मास्टर डिग्री अगर उन्होंने किया है एक से छह में देखोगे, एक से छह में हिंदी आएगी आपकी यहाँ पे, तो आपका लिखा गया ना हिंदी और और Sanskrit with Hindi as one subject of the graduate, मतलब अगर आपकी हिंदी और संस्कृत या हिंदी या संस्कृत ग्रेजुएशन में है तो हिंदी फिर भी होनी चाहिए, है ना, इसमें मत फंसो। ये सिर्फ ये कह रहा है कि जैसे मान लीजिए हिंदी है संस्कृत है, तो आपका जो मेन सब्जेक्ट है हिंदी वो होना चाहिए बीए में, ठीक है। संस्कृत नहीं है तो उससे मतलब नहीं है, संस्कृत है तो भी हिंदी होना चाहिए, हिंदी है तो हिंदी होना ही चाहिए, अगर संस्कृत है तो भी हिंदी होना चाहिए, अगर संस्कृत नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहां जब नीचे आओगे तब ए हमने यहां पढ़ लिया था, ए हमने यहां पढ़ लिया था, यहां पे ए कॉलम पढ़ लिया ना। अभी बी और सी का नियम आगे देखिए, बी और सी का नियम यहां है पोस्ट ग्रेजुएट का पीजीटी का, यहां सेम लिखा गया है, ये देखिए है ना, छह तक वहां था। उसके बाद जब पीजीटी देखोगे नीचे वाले में तो यहां पे लिखा गया है B.Ed, क्या लिखा गया, B.Ed डिग्री लिखा गया कि नहीं लिखा गया है। इसलिए पीजीटी में B.Ed जरूरी है, ctet जरूरी नहीं है। पीजीटी में अगर हिंदी आपका सब्जेक्ट है तो आप एमए होने चाहिए, पचास परसेंट होना चाहिए, बीए में आपके पास हिंदी होनी चाहिए, है ना, संस्कृत नहीं मांग रहा है इसमें, प्लस आपके पास B.Ed होना चाहिए, है ना, और आपको ctet जरूरी नहीं है, ctet इसमें नहीं मांगा है। क्लियर? तो B.Ed बहुत जरूरी है अगर आप पीजीटी देना चाहते हैं तो। शुक्रिया सभी का, जानकारी अच्छी लगी हो तो क्लास को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।